यह दर्शक बेंद महारभावजी वरु गोधिसामदाइक टेलिवीजन को नियमित प्रस्तुती को रूपमा एक महिना को लागी जुन स्वस्तानी ब्रत कथा आमी यहारु शमक्छे बाचन गरी रहे काशुन अच एका बाहराँ दिन को कथा प्रारंब उन्छा राज बाहराँ दिन सरवपर्थम मंगलाचना आम्लिका माला लंकृत कुंडला प्रविलसन मुक्ता बलिशो विता सरवाज्यान नितान पुस्ता गदरारु राक्चमालागरा वाग्देवी बातनाम वुजे बसतुमे त्रैलोक्यमाता चिरम् मुकम् करोति बाचालं पंगुम् लंग्वयते गिरिम् यत कृपातम हम वंदे परमानंद माधवं नमो भगवते तस्मय व्यासाय मितते जसे यस्या प्रशादाद बग्चामी नारायन कथा विमाव नारायनाव नास्कृत्या नरंचाइव नरोत्तमं देविम्जरस्वति अवो कथा प्रारम बहुंचा बारा दिन को यानि 12 अध्याय को कथा अथ 12 अध्याय को मार्च याग्या गर्नोंच यह अगस्ते मुनी तेश पचारी हिमालय परवतले आपनो पत्नी मेनका गर्विनी भय कुथा पाय अत्यंतार्श प्रवग आपनो मर्यादा अनुसार उच कित कर्मगरिदी दस मैना पुरा भय सके पचि मेनका को गर्वबाट हिमालय की कन्या जन्मीन ती कस्ती थीन भने हजार सुर्य को जस्ते तेजभाय की रक्तवरना रकोमलांग ये वंपरम सुंदरी पद्मपत्र जस्ता नेत्रवाय की बत्तिस रक्षन्डे युक्त कन्या ज तेरी सिया दिर जोतिसी अरुलाय विडाकन पठाए विधि पुरभगन वारन गराय और अनी बसिष्ट प्रभिरतिरिस्य जोतिसी अरुले पने विदा हुने बकतमा भने हे मालय ये श्वालिका को नाम पार्वती राख्योदराग देऊ गिरिराज तिमी धन्य राय चओ कि बाल की बाली काले स्री महादेव स्वामी पायर चौदै भोवन की स्वामी हुने चन समस्त पापी रदुष्ट अरुको संभार गरने चन तिम्रोश रद्ना भक्तिले आमी संतुष्ट बयों अब आज्या पाये आप आपना घर मा जाने तियों येति बसिष्ट अधिरिसी जोती सी अरुले येस्तो बाने को सुनी हिमालय पर बतले प्रसन भै नाना मडी माडे क्या सुवर्ण द्रभ्यादी दक्षनादी प्रणाम गरेर विदा भै अनी समस्त आगंतु ग्रवसिष्ट प्रवेति ही रिसी जोती सी आपना अस्रम मा गई येतिस पजाडी पार्वत शुकल पक्षे का चंद्रमा जहीं दिन दिने बढ़दे ठुली भाइन तिनी खेल लापनी सिवा पुजा गरेर नहीं खेलनी गर्द धिन येस्ता प्रकारले बाले अवस्ता देखी सिवा को भक्ति माद्रेड लगाई रहे की थिन एक दिन आरद मुनिले विष्णु पान कहां गैर वने हे बयकुंठनात हिमालाय की कन्या पार्वती सवाइतरा ले तिम्रो यग्या चन कस्ति वने लक्ष्मी बंदापनी सुंदरी बतिशे लचनले युक्तवाय की तिकन्या संगतिमी विवागर ये ती नारद मुनिले भने को सुनी विष्णु भगवान येसा उप्तर रों येस को भगोओ बठीमी सुनी विवागर ये ती नारद मुनिले उत्तर दिये तेसको चिंता तिमी लेले नुपार्धाहिन नारद को कुरो सुनी प्रसन्न भैका हिमाले परवत भंद चन हे मुने यो अत्यंत उत्तम कुरावने। तिम्रु आज्याले मेरी पुत्रे भैकोंट नाथ विष्णु लाई दियें अब विष्णु कहां गयरे यो कुरावना यती हिमाले परवत भंद भने पची नारद मुनी भैकोंट गयरा। तिसपची माले परवत ले पारवती कन्यादान दिनभनी सामागरी तयार पारी नारद मुनी लाई डाकेर विष्णु कहां पठाई राम्रो लगन ठराई आपना गुरु पिरियास्पाती शंपुरुन देवताये चे गंदर वके नर्दाइत्या नागे सबेलाई निमंत्र जग जग पारे रवस्तरार अंकार पहिराई सिंगारी राखे की तिन यू देखेर जया विजया आजिता परावती लाई भने हे सके आज तिम्रो विवा हुन्छ विष्णु लाई कन्यादान दिन चन येती सकी ले भने को सुनी पारवती को मनमा संका उत्पन्न भयव मैले बाल्य अवस्ता देखी नई स्री महादेव को महादेवलाई स्वामी पाउं भने रधाई राय की चू अजपनी महादेवलाई न दियर रुकसे लाई दिने भने मा आत्मा अत्यागरे रमार ने चो तिनको कुरोश सुने र सकी अरले वने ये पारवती तेसो वने तिमी आ बसा हमी कसाईले पनी न देखने स्थानमाल लुकाए राय उछों लौ हिना येती सकी अरले भने खो सुनी हे सकी ओ जा सुगर ने हो गरा मके जानने न भनिन येस पची अरले न दी तटको बन मालागेर पारवती लाई कसाईले न देखने एकां तठाव माला एर लुकाए आए तेश्पची हिमालय परवत्यापना गुरु प्रियास्पति लाई एग्यमावसाली सारा विदि सगेरा कन्यादान दिना पारवत्य लाई लिन पठाई तरा घरमा पारवत्य देखेनन रयता उता सबय खोज न लगाई कहीं पनी पाउन सगेनन हिमालय परवत्य आत्यंत ब्याकुल भई गुरु प्रियास्पति कहां गयरा हियी पारवती कहीं पनी जायना न अवके गर्नी कशोगर नी हमालय परवत्य ले भणे को सुनी गुरु प्रियास्पति ले इस लग्नामा भई न भणी बिष्चनु लाई बिंती गरे और आयेका जन्दि शवय फरके रा पार्वति ले नदी तटमा बस बसे र बालुआ ल्याई तेशाई को पार्थे शिवलेंगा बनाई र श्री महादेव को आरधना गरना लागिन। पार्वति ले र श्री महादेव को आरधना गरना लागिन। लागदा यहां लूक न आये कि हूं मदेखि प्रसन भई र अच्या गरा हे प्रवो मेरो इच्या पुर्ण गरावु पार्वति को इस्तो प्रार्थना सुनेर महादेव आज्या गरना हुन्छ। लागिन। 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 अजुले श्री विष्णुलाई दिन लागदा लुक न गये कि थी आपनो पुत्री पार्वतिले ती भने को सुनी। लागिन। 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 स्रद्धा एबं भक्तिवाव देखे रभ विष्णु भगवान करूड मा बसी संक चक्रक दापत्मधारन गरी पार्वति को सामने आयरवन भू हे पार्वति तिमीले अनेक तिर्थपर्त दांधर्म पुजापाटे ज्ञाधी गरेको देखदाम अत्यंत प्रसन्न वहें तिम महादेव स्वामी प्राप्त हुनी बर्दांदी बक्षेव पार्वति को यस्तो प्रार्थना स्वुनी ब्रिष्णु भगवान आग्या गर्नोंच ये पार्वति तिमीले परिश्रम का साथ गरेकाई तिर्थपर्त दांधर्म पुजापाट अपवास बंदापनी यहुट आते उत्तम्र गोप्य कुराभन्द चु तिमी एक चित्त वैरा ध्यानपुर्वक सुना स्रीश्वस्तानी पर्मेश्वरी को प्रत गर येस प्रत को प्रभावले जगदिश्वर स्री महादेव स्वामी पावने चौ येसमा संका चाहिना स्री विष्णु ले एति आग्या भय को सुनी पारवतिले भेरी विंति गरिन हेश्वर येस वरत को विदान के हो राव येसमा केके गरनु पर्धाचा यो सबय बेस्तार पुर्वग आज्याहोस पारवतिको प्रार्थना सुनी विष्णु भगवान आज्यां गरनुँ उन्चा है पारवति पाउश शुकल पुर्णिमा को दिन देखी वरत आरंब गर्णू पर्दच एक दिन पहले नहीं हाथ गोडा का नंगा टिस्नान गरेर पवित्र भई एक भक्त रही एक चित्त गरी नित्यमध्यान्नमा श्री महादेव को पुजा गर्णू रही एक मैना समवर्थाद माग सुक्ल पुर्णिम का दिन अस्टोत्तरशय रोटी अस्टोत्तरशय अक्षता अस्टोत्तरशय बेली पुस्व अस्टतरशय कुडका सुपारी अस्टतरशय पान्र जात का फलफुल नईवेद्यादी सवैबस्तु तयार पारी आरस्वी तामको थाली मा ओंकार लेकी गंगा जल्ले स्नान गरा नुरा श्री खंड चंदन लगाई पितामबर बस्त्र पहिराई धूपदीप नई वेद्या कस्तुरी वेटी दक्षणा चलाई शोड़चो पचारले वा पंचो पचारले पुजन गरी स्तोत्रपाठ जब ध्यान अनि अर्गदिनू अनि हे पार्वति माता स्वस्ता अनि पर पुर्धम्च अर्धेच बरमत्वलं चतुरभुजाम्त्रिनेत्राम्च सर्वालंकारभुसिताम् शुभरणादविका साभा स्वस्तानी जगदिश्वरिम् अस्टा दल पद्म मा अस्टमात्रिका येशमाती खडगतिर शुल लब रनी लोत पल हात मा धार्णगरेकी चारबा उरतिन्यत्र भैकी अनेक प्रकार का लंकार पईरे की अनेका युदलिये की पितांबर भंदा पनी अत्यांत स्वबाय बान भै की एस्ति स्वस्तानी परमेश्वरी को ध्यान गरेर हे जगती स्वरी भनी मनमने उनी संगाई च्यावय को बरदान मागनू अनी प्रसाद जिगेर अस्टो तर स्वय मा आठ रोटी आठ अचेता आठ वेली पुष्प आठ पान आठ कुड का सुपारी सगुन समेत आपना पति लाई दिनू पति नवय चोरा लाई दिनू चोरो नवय मित चोरा लाई दिनू र मित चोरो पनी नवय जुन कामना बाई च चाले ब्रत गरेको छा त्यो मेरो फलानू काम पुर्णा होस वनेर गंगा मा बगाई दिनू सोय रोटी आफुले फलार गरनू रातमा जागराम बशेर स्वस्तानी के महिमा गान्ड भजन गरतन गरनू सुन्नू सुनावनू येति गरिशके बची अवस्य इच्या पुर्णा होने छा इसमा संकाचाईना ये पार्वती स्वस्तानी पर्मेश्वरिको प्रसादलीने विलामा स्त्री महादेव तिम्रो सामु आफई प्रकट उनूने चा तिम्रो स्रद्धा भक्ती देगेरा मप्रसन्न वाये येति भनेरा भनी सके रातिमी ले महादेव स्वामी पाये भनी विश्णु भगवान ले बर्दान दिन भोही अगस्ते मुनी नारायन जिसले येति आज्या भय पची पार्वती दे मनमा संतोस्रानंद मांदे श्रद्धा पुर्वक साइत विश्णु को पनी पुजा प्रणाम गरिन तिनली पुजा गरिशके पची विश्णु भगवान बिदा भैर करूड मा चडी त्यावाट अंतर ध्यान भई बैकुंठ धाम जादा भई इति श्रे श्कंद पुराणे केदा रखंडे माग महात्मे कुमार अगस्त्य संबादे श्री श्वस्तानी परवेश्वर्या वरत कथायाम श्री विश्णु श्वस्तानी ब्रतोपदे सवर्णनम नामद्वाद सोध्याया अम उपनयत मंगलंबा सकल जगन मंगलालाया स्रिमान धिनकरकिरणनि बोधित नवनलिन दालनि वेग्चन कृष्णा काले वरशत परजन्या प्रिथि वीशस्य सालिनी देशोयम्चो बराइतो ब्राम्मन संतु निर्वायाम अपुतरा पुत्रिना संतु पुत्रिना संतु पुत्रिना संतु बाउत्रिना निर्धना सदना संतु जीवन्तु शरधाम सतं तत्रे भगंगा यमनाच तत्रा गोदाबरी सिंदु सरस्वतिच तिर्धानि सर्वानि बसंति तत्रा यत्रा चतो दारकधा प्रसंगा या कुंदेंदुतसारा इरदबला या सुब्रवस्त्रावृता या भीना बरदंडबंडितकरा या सेतपदमासना या ब्रह्मा चुतसंकरा प्रवृति बेरदेवैसदावंदिता सामांपातु सराश्वती भगवती निशेशदाज्यापा काई नवाचा मनसिंद्रि एरवा उद्यात्माना वा प्रकृते सवावाद करोमी अध्याद्चकलंपरा समयी नारायना येति समरपाई तद स्रीश्वस्तानी देभ्यारपनमास्तु पुस्पांजलियारपनगर्नी आजको स्वस्तानी ब्रत कथा याही पुर्णता को आजको स्वस्तानी आजको स्वस्तानी नामस्ती